Assalamualaikum, आज मैं आपके साथ वनीला केक की रेसेपी शेयर कर रही हूँ और नहीं इस केक में मैदा शामिल होगी और नहीं एक्स और यह एक्लस केक है और इसे हम बनाएंगे सूजी से यानि रवा से और यह बहुत ही अच्छी बंदी है तो इसे बना के आप ती टाइम में एंजॉय कर सकते है चले इस रेसेपी को करते है, स्टार्ट यहाँ पे मैंने 4 टेबल स्पून ओयल लिये है और यह ओयल जो है वो फ्लेवर लेस होनी चाहिए इसी के साथ हम 2 टेबल स्पून घी डाल देंगे यह मैंने देशी घी डाल दिया है, मेल्ट करके डालना है और एक कब चीनी डाला है मैंने, पाउडर्ट वाली और इन सारी चीजों को मिला ले और मेजरमन में सारी इप स्टार्ट कब्स के अकॉर्डिंग बता रही हूँ और यह देखे अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है इसे के साथ इसमें हम शामिल कर देंगे 4 टेबल स्पून देई और देई डालने के बाद अपने अच्छी तरह से मिक्स करनी है और इस बैटर को हम स्मूध कर लेंगे बलकुल तो अच्छे तरह से आपने से मिक्स करती है और ये जब मिक्स हो जाए तो इसमें शामिल करतेंगे एक कप तो सूजी को मैंने ग्राइंड कर लिया था जिसके ये थोड़ी बारीक हो गई है और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे 4 टेबल स्पून मेदा वन टीस्पून डाल देंगे लाइची पाउडर या फर आप यहाँ आप में वनीला एसंस का भी यूज़ कर सकते है या फर आप लेमन एसंस पी डाल सकते है या फर आलमन एसंस एसंस जो है वो बैसी के लिए खुश्म के लिए ही डाली जाती है तो यह मैंने थोड़ा से मिक्स कर लिया था और इसे दुबारा से हम अच्छे से मिक्स करेंगी और कुछ इस तरह की यह हो चुकी है अब इसमें हम शामिल करेंगे half cup milk और मिल्क के हाँ पर रूम टेंप्रेचर में ही है तो ध्यान रिया आपने गर्म या थंडा दूद्स में इस्तिमाल नहीं करना तो पहले मैंने इसमें थोड़ा से मिल्क आट किया था उसके बाद बागी का सारा डाल दिया सूजी को फूलने के लिए इसमें हमने लिक्विड आट किया है याने मिल्क टाला है और सूजी जो है वह थोड़ी फूल जाएंगी तो इस तरह से देखें मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और इसे हमने रस देना है 15-20 मिनिट का ताकि सूजी अच्छी तरह से फूल जाए अच्छी तरह से आप इस तूजी फूल चुकी है इसमें हम शामिल करतेंगे 1-5 टी स्पून बेकिंग सोड़ा और 1 टी स्पून बेकिंग पाउडर बेकिंग सोड़ा जिसे मीठा सोठा भी क्याते है और इसे डाल देंगे और अच्छी तरह से मिला लिए यहां पर मैंने टूटी फूटी लिये है और इसमें मैंने मैदा शामिल किया है अच्छी तरह से इसे मिक्स करी मैदा इसके शामिल की जाती है तकि जो टूटी फूटी वो एवनली केक में स्प्रेड हो जाए और ये केक की बॉटम में ना चली जाए इसले डाली जाती है आ और बेकिंग पेबर में मैंने लगा दिया है ताकि एक केक जो है वो स्टिक ना करें बॉटम में और इसे हम बेक कर लेंगे 180 डिक्री सेल्सियस में 40 तो 45 मिनिट्स जान रहे कि आपने अवन को जरूर से प्रीहिट करनी है 10 मिनिट के लिए और एक से दो बार आपने इसे थोड और कितनी मज़ेदार बन के तयार हुई है तो जिन लोगों को एक स्टी पसंद है तो इस तरह से एकले सूजी केक बना सकते है और मैद़ तो काफी एन हेल्दी होता है और यह हल्दी ऑफशन है केक कब तो आप यह सेमोलीना केक बना सकते हैं और इंज़ॉय करें किसी किसी पसंद आये तिस वीटियो को लाइक करें शेयर करें और यूट्यूब चानल को भी जरूर से सब्सक्राइब करें बिलती हो नेक्स रेसिपी मिंशा आला अला हाफिज